यूपी एसी टॉप और सुभम कुमार ने अपने मात्री भासा यानि ठेटी भासा में अपने गाउं लोगों को कैसे मोटिवेट किया देखिए इस वीडियो के माध्यम से दमार्केट न्यूज आपको दिखा रही है अब आप लोग शांद होकर बैठिए शूप शंदिया हमें सबसे पहले अपने मात्री भूमी के परणाम करें चीए यहाँ पर उपस्ति सारे लोगों के नमन करें चीए हमरो नाम सुभम कुमार चे है हमरा ठेटी उतना अच्छा नहां आवे चे है मम्मे के मैं एक मेहना पहले बोलिये कि अहां सारा चीज हमरा दिल के बट लेकिन हमरा अपनों मात्री भासा नहीं से खल के थेटी मैचली का एक बोली है आप अपने बच्चों को सारा लेंग्वेज सिखाईए आप थेटी भी सिखाईए हिंदी भी सिखाईए और इंग्लिस भी सिखाईए आप लोगों को लगता हुआ कि मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ लेकिन मैंने जब अपनी ट्रेनिंग अकाजमी में सबसे पहले गया तो वहां पे सारे यूपेसी क्राक कीवे बंदे थे सारे वहां पे जोबी थे सब राइंकर थे टॉपर्स थे तो सारे लोग ने पूछा कि सु दी दी तो दूसरी भासा है सारे लोगों का कुछ ने कुछ उनका खुद का भासा होता है और वो उस पे गर्व करते हैं तो मेरा ये कहना है कि आप अपने कल्चर को अपने संस्कृति पे गर्व होना चाहिए जहां भी मैंने गया वहाँ पे शुरुवात में लोग बोलेंगे कि एक बिहारी है लेकिन धीरे धीरे उनको यकीन हो गया कि बिहारी क्या कर सकता है वो बला कि बिहारी ऐसे बोलता है गुज्राती भी तो अपना अलग भाशा बोलता है कभी साउथ वाले लोगों को देखा कैसे हिंदी बोलते हैं मेरा यह कहना है कि अपने पे आपको confidence होना चाहिए आपने शुराश होना चाहिए अपने पे गर्व होना चाहिए जब आप अपने को जान पाएंगे तो ही आप अच्छे से अपने life में कुछ कर सकते हैं क्योंकि फिर आप अपना शक्त प्रतिस्द देंगे मैं जो भी हूँ वो मैं अपने परिवार वालों के वज़ा से हूँ मेरे परिवार में पापा, ममी, चाचा, चाची, दीदी, भाई, बहन सबका महत है मैं कहीं पे भी गया हर दिन ममी पापा से हर दिन अपने परिवार वालों से बात किया तो ये कहने के लिए एक छोटा सा बात है लेकिन जब आप अपने लोगों से अपने लोगों की पास रहते हो और उनका फुल सपोर्ट आप पे होता है तो मुझे ये लगा कि अगर मैं एक्जाम नहीं भी क्वालिफाइ कर पाऊं फिर भी मेरे पड़िवार मेरा हमेशा साथ पाउड़ेगा कभी भी ऐसे पापह नहीं बोले कि ये एक्जाम नहीं क्वालिफाइ करोगे तो क्या होगा वैसा कुछ में चपकुरा ये बहुत बठी रूल प्ले किया मेरे सॉकसेस में एक्जाम के हर हर घरी में हर स्टेज पे मैं ये बोला कि पापा इतना मुश्किल मु तो यह सपोर्ट जो है वो बहुत यूनीक रहा वो बहुत अलग किसम का सपोर्ट रहा और दूसरी बात जो पापा कह रहे थे कि चाचा भी कह रहे थे कि घर का महौल अच्छा होना चाहिए तो अभी तक मैं एक एक इंसिडेंस मैंने नहीं बताया है कि मुझे असल में तो बालदेर दादर मेरे घर पे आते हैं वो अपने बेटी के शादी के लिए कुछ तीन हजार रुपे पापा से उधार पे लिए होंगे और उनकी शादी उनकी बेटी के शादी पापा यहां मंदीर में कराये थे तो पापा ने यह नहीं कहा कि तीन हजार रुपे मैं दे 드 College से फिर 15 में तीन हजा रुपे नादवा को दरद है कि यह आपकी महनत की रहे हैं यह अपने साथ रखेrick यह मैं कहना चाहता हूँ कि इसे यह किया वह कि वह सामने मेह वो कमाई वो फ्री का पैसा नहीं समझा इसी तरह मैं भी चाहता हूँ मेरी ये कामना है कि मैं भी लोगों के लिए काम करो एक बार रिजल्ट आ जाना बड़ी बात होती लिए उससे बड़ी बात है कि लोगों के आशाओं पे ख़ड़ा होना मैं भगवान से पढ़ातना करता हूँ कि मुझे इतनी सक्ति दे कि मैं हर लोगों के आशाओं पे ख़ड़ा उतरू इसके अलावा आप आप जो भी रहें लेकिन सबसे पहले आप आदमी अच्छा बनें लोगों ने कहा कि तुम्हारा लग बहुत अच्छा है एक्जाम कौलिफाए हो जाता है अच्छे कर लेते हो लेकिन मैं यह कहना चाहता हूँ कि आप तर लग तभी साथ देगा जब आप खुद के लिए आप सही हो आप दूसरों के लिए सही हो आप दूसरों की मदद करें आप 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 पे भवाहन मदद करेगा चात्रों के लिए मैं यह कहना चाहता हूँ कि जैसे बच्छपन में मुझे लोग कुछ कहते हैं कि बहुत जिद्दी है मैं अब कहता हूँ कि जिद्दी है तो ठीक है मैं यह करूँगा मैं करके दिखाऊँगा यह जिद्दी बहुत अच्छी चीज़ है जिन्दगी में उतार चाराव हर किसी के जिन्दगी में होता है मेरे भी जिन्दगी में रहा जब विद्धे विहार में क्लास 6 में गया 110 लोगों में मेरा अस्थान जो होता था वो 40-50 के आसपास होता लेकिन पापा मुझे कभी फोर्स नहीं कि कि तुमको पहला अस्थानी लाना है क्लास 6 में ऐसे ही रहा 7 में भी क्लास 40 के आसपास ही रहां कर रहता था क्लास 8 में किसी ने मुझे कह दिया कि शुभम बहुत लगी है 40 के आसपास रहां का आता है सेक्शन A में चले जाते हो विदेवर में रूल था कि टॉप 40 वाले को सेक्शन A में रखते थे तो फिर मैं यह सोचा मैंने प्रन लिया कि मैं यह करके दिखाऊंगा कि यह बस लख नहीं है मैं महनद करूंगा चात्रों को यह कहना चाहता हूं कि जब आप प्रन लेते हैं आपके पास एक प्रॉपर प्लान होता है आप उसको उसको इंप्रिमेंट करिए और धीरे धीरे आप खुद का एक बहतर सेल्फ बन के निकले आपको यह हमेशा लगना चाहिए कि आज का जो मैं हूं कल का जो मैं बनूँगा आज के मैंसे बहतर बनूँगा जिंदगी बहुत चीज़ सिखाती है संघर्ष बहुत चीज़ सिखाता है और लाइफ के हर फेज में हमारी कोशिस ये रहती है कि मैं अपना एक बेटर सेल्फ बनूँ मैं इसे भी और अच्छा बनूँ और मेरा भी यही रहेगा लाश में मैं एक पंक्ति बोलूँगा कि कर्मन्ये वधिकरस्ते मा फलेशु कदाचना अर्थात आप कर्म करिए फल की चिंता ना करें फल तो कभी न कभी आहीं जाएगा धन्यवाद और को बहुत बहुत धन्यवाद और को उसके जीवन की शुब कामना के लिए धन्यवाद कहना चाहता हूँ कि आप लोग इतने की तादात में यहाँ आए मुझे बहुत अच्छा लगा इतने सारे लोग इतने अच्छी बाते कही मैं यह विश्वास गिलाना चाहता हूँ कि आप लोगों ने जैसा भी सोचा होगा उस पे मैं खरा उतरने के कोशिस करूँगा